हेलो चिल्ड्रंस, आज हम पढ़ने वाले हैं phonic sound. आपको पता है phonic sound हम क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि हमको उससे पढ़ने में मदद मिलती है। जैसे हम हिंदी में मात्राएं पढ़ते हैं ना, अक्षर को मिलाने के लिए, बुक को रीड करने के लिए, वैसे ही phonic sound हमें हेल्प करते हैं हमें वर्ड्स पढ़ने में, हमारी बुक को रीड करने के लिए। और जब हमें बुक रीड करने आएगा तो क्या होगा, हमको प्राउड फील होगा, हमारे मम्मी पापा को हम पे प्राउड फील होगा, है ना। तो उसके लिए हमको सबसे पहले phonic sound को जानना ज़रूरी है। phonic sound क्या होते हैं और उन, इनको कैसे बोला जाता है। आपको पता है ना, ए से जेड तक alphabet होते हैं, तो हर एक alphabet की अपनी एक साउंड होती है, उसको कहते हैं phonic sound. तो चलो पढ़ते हैं phonic sound और फिर हम उनसे बाद में वर्ड्स बनाना सीखेंगे, ठीक है। तो चलिए हम पढ़ेंगे आज phonic sound. सबसे पहले हम शुरू करेंगे ए से। ए की phonic sound क्या होती है? ए। बी की phonic sound होती है ब। सी सेज क। डी सेज ड। ई सेज ए। जोर से बोलना है ए। एफ सेज फ। जी सेज ग। एच सेज ह। आई सेज ई, छोटी, ओके। जे सेज ज। के सेज के, के को हम के ही कहेंगे। एल सेज ल। एम सेज म। एन सेज न। ओ सेज ओ। पी सेज प। क्यू सेज क्वा। आर सेज र। एस सेज स। टी सेज ट। You says a. We says व। डब्ल्यू सेज व। पीछे से आएगा व।
X is X, X की साउंड एक्स ही होती है। वाई सेज या और जेड सेज ज। तो ये हो गए हमारे अल्फ़ाबेट्स के phonic sound, जिनकी मदद से हम वर्ड्स को धीरे धीरे पढ़ना सीखते हैं। ओके चिल्ड्रन, तो आप सब इनको याद करिएगा। phonic sound आएगी तो आपको ना स्लोली स्लोली पढ़ना आ जाएगा। ओके ओके बाय बच्चों।